हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा आठ के हिंदी के एडगेट अभ्यास पुस्तक के पाठ अठारह को। इस पाठ का नाम है बच्चों युद्ध-गीता। तो बिल्कुल भी देर ना करते हुए बच्चों चलते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तरों की तरफ। बच्चों, इस पाठ का जो प्रश्न क्रमांक एक है वो है मरकट शब्द का अर्थ है होगा, तो इसका शब्द का अर्थ होगा बंदर। प्रश्न क्रमांक दो है निशा शब्द का पर्यायवाची नहीं है, तो यहाँ पर बच्चों इसका पर्यायवाची दिवस नहीं है, ठीक, रात्रि ये गलत हो गया है। प्रश्न क्रमांक तीन है विभीषण किसके मित्र थे हैं, तो विभीषण बच्चों राम जी के मित्र हैं। प्रश्न क्रमांक चार है श्री राम को केंद्र में रखकर किसने ग्रंथ नहीं लिखा है, तो ये सूरदास जी ने नहीं लिखा है। प्रश्न क्रमांक पाँच है प्राबिट जलत मरुत जनु प्रेरे पंक्ति में कौन सा अलंकार है, तो इसमें बच्चों उत्प्रेक्ष अलंकार है। प्रश्न क्रमांक छः है धर्मस्थ किसके पराक्रम का आधार है, तो ये श्री राम के पराक्रम का आधार है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सात है हवा थक गई और धरती व्याकुल हो गई, अर्थ को बताते वाल, बताने वाली पंक्ति कविता से छांट कर लिखिए, तो ये है मरुत थकित वसुधा अलुकाई, ये पंक्ति है। प्रश्न क्रमांक आठ है रावण ने युद्ध भूमि में आकर क्या घोषणा की, तो इसका उत्तर है रावण ने कहा कि हे श्रेष्ठ वीरों, आप सभी सुने, आप सभी वानरों और भालुओं के समूह का मसल डालो। प्रश्न क्रमांक नौ है राम रावण युद्ध के समय विभीषण क्यों चिंतित थे, तो इसका उत्तर है विभीषण रामचंद्र से बहुत प्रेम करते थे। प्रेम की अधिकता होने के कारण विभीषण के मन में संदेह उठा कि रामचंद्र की युद्ध में रावण पर विजय प्राप्त नहीं कर सकेंगे। प्रश्न नंबर आठ है पाठ में बताया अभेद कवच को समझाइए, तो इसका उत्तर है श्री रामचंद्र जी ने बताया कि जिसके पाप रहित और स्थिर मन रूपी तर्कस में संयम नियम के अनेक बात बाण हैं, ब्राह्मण और गुरु की पूजा रूपी अभेद कवच जिसके पास है, तो इनके समान विजय प्राप्त करना कोई भी दूसरा उपाय नहीं है। प्रश्न क्रमांक ग्यारह है सिंह शब्द के दो पर्यायवाची लिखते हुए उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो सिंह शब्द का बच्चों पहला पर्यायवाची है शेर और दूसरा है वनराज। तो शेर का वाक्य प्रयोग हुआ शेर जंगल का राजा कहलाता है। दूसरा वनराज, जंगल में सबसे खतरनाक जानवर वनराज है। प्रश्न क्रमांक बारह है बल विवेक दम पर हित घोरे, क्षमा कृपा समता रजु जोरे, उपयुक्त पंक्ति का भावार्थ लिखिए। तो यहाँ पर इसका भावार्थ है बल विवेक दम और दूसरों की भलाई करने की भावना के घोड़ों को क्षमा कृपा और समानता की रस्सी।
से जोता गया है, उस रथ से विजय प्राप्त होती है। प्रश्न क्रमांक तेरह है, श्री राम के धर्मस्त्र का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो इसका उत्तर होगा, जिस रथ में सौर और धर्म रूपी पहिए लगे हुए हैं, सत्य और सील की मज़बूत ध्वजा और पताकाओं से जिस रथ को सजाया गया है, बल विवेक दम तथा दूसरों की भलाई करने की भावना के घोड़ों को क्षमा, कृपा और समानता की रस्सी से जोता गया है, उस रथ से विजय प्राप्त होती है। प्रश्न क्रमांक चौदह है, रावण की सेना के विषय में विस्तार से लिखिए। इसका उत्तर होगा, लंका नरेश रावण की सेना युद्ध क्षेत्र की ओर जब प्रयाण यानी प्रस्थान कर रही थी, तब उसके चलने से जो धूल उठी उससे सूर्य छिप गया, हवा भी थक गई, पृथ्वी भी व्याकुल होने लगी, रणभेरी और युद्ध के नगाड़े इस तरह बजने लगे मानो प्रलय के समय के बादल गर्जना कर रहे हों। तो बच्चों, इसी प्रश्न के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। I think ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।